सर, आपने टीडीपी का जिक्र किया, अब आपने कहा कि उन्होंने तो चार फीसदी आरक्षण को अपने मैनिफेस्टो में शामिल कर दिया है।
जी जी।
बीजेपी इधर कहती है कि नहीं, हम ऐसा नहीं चाहते, मतलब एससी एसटी ओबीसी का लाभ हम मुसलमानों को परसेंटेज के आधार पर क्यों देंगे?
देखिए, बीजेपी ने इसमें बहुत क्लेवरली, अब यही पे देखिए, इसी को कहते हैं परतों को खंगालना।
हाँ, हाँ,
क्या बीजेपी ने कभी कहा कि वो ओबीसी में मौजूदा चार परसेंट या बारह परसेंट या बारह परसेंट हटाएंगे?
हटाएगी
हाँ,
नहीं कहा।
नहीं साहब, ऐसी कोई टिप्पणी नहीं है।
हाँ, हम्म,
बीजेपी का यह कहना है कि धर्म आधारित आरक्षण हम इस देश में लागू नहीं होने देना चाहते।
हम्म, हम्म,
शब्द समझिए, यानी कि जब हम कैटेगोरिकली मुसलमानों के लिए, खास करके पिछड़े वर्ग मुसलमान के लिए,
Which is by the constitution.
not really, it is against the constitution, because constitution में ये ये कहीं भी ये बात नहीं रखी गई है कि धर्म आधारित आरक्षण दिया जाए by the constitution.
अच्छा, okay, okay, exactly. So what Modi ji is saying is by the constitution.
Yes, I misunderstood, I am sorry.
Absolutely, yeah, yeah.
तो उस आधार पर आप देखें तो भारतीय जनता पार्टी ने कहीं भी कुछ मुद्दों पर स्पष्टता रखी है, जिसे कहते हैं ना, आप अगर महाभारत का जिक्र हम थोड़ी देर पहले कर रहे थे, तो अगर द्रोणाचार्य को हराना है तो अश्वत्थामा को मारना होगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन अश्वत्थामा हाथी मर रहा है या द्रोणाचार्य का बेटा, ये कहने वाला कौन है? ये कहने वाला अगर युधिष्ठिर है तो अश्वत्थामा हाथी मारा गया धीरे से बोल दीजिए, अश्वत्थामा जोर से बोल दीजिए, द्रोणाचार्य हथियार रख देंगे और फिर उनका वध कर दीजिए।
हम्म, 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 हम्म,
श्री कृष्ण की ये युक्ति थी जिस पर ये पूरा खेल हुआ।
हम्म, हम्म,
यही हाल आज है। मुस्लिम आरक्षण पर भारतीय जनता पार्टी ने कभी नहीं कहा कि हम हटा देंगे, लेकिन धर्म आधारित आरक्षण हम नहीं होने देना चाहते, क्योंकि ये तर्क संविधान के साथ नहीं जाता।
हम्म, हम चाहते नहीं हैं। हाँ, चाहते, हाँ,
नहीं जाता।
नहीं, लेकिन क्योंकि इन्होंने टीडीपी का जिक्र किया, मैं वही सवाल पूछ रही थी Aditi, coming back to you, क्योंकि टीडीपी का इन्होंने जिक्र किया तो फिर ऐसे तो अलायंस में जितनी भी पार्टीज हैं उनके अपने स्टेट वाइज अलग मैनिफेस्टो हैं, आ, वो ऐसे कई मुद्दे हैं जिसमें दूसरे को सपोर्ट नहीं करते, किसी पर राय उनकी क्लियर नहीं है, तो इस तरीके के डिफ्रेंसिएशन तो खुद अलायंस में भी है ना। तो अगर अलायंस करे तो ठीक, लेकिन बीजेपी की कोई साथी पार्टी कुछ अलग बोले तो गलत।
अलायंस को तो हम पहले ही, जैसे इंडिया अलायंस जिसको
हाँ।
मेरे को एक बीच में कोट याद आ गया है, वो एक ऐड आता है क्योंकि हर एक दोस्त जरूरी होता है 400 पार के लिए, चाहे गोज विथ इंडिया आल्सो, क्योंकि हर एक एनडीए अलायंस जरूरी है।
हम कहते हैं, अदिति इससे पहले जवाब
अब वो तो दैट्स
बिल्कुल एकदम बिल्कुल सही।
और इसमें भी इस बार बहुत तेज रफ्तार के साथ बीजेपी गई, अलायंस मतलब जितनी भी छोटी-छोटी पार्टियां हैं जिनके साथ बीजेपी साथ में आई, जो हाँ,
बिल्कुल देखिए आप एआईडीएमके से नहीं करके छोटी छोटी इतनी पार्टियों से करा कि वो कहीं ना कहीं वोट परसेंटेज ग्राउंड पे उन्होंने बढ़ाने की कोशिश की है।
हाँ, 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 ठीक है।
पर Owaisi साहब को बहुत दिक्कत हो रही है।
बिल्कुल,
Madhavi Latha ने वहां पर एक्चुअली उनको जिस तरीके का कंपटीशन दिया है, Owaisi साहब ने कभी सोचा नहीं था।
ओ हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल,
क्या सपने में Owaisi साहब को आप देखते कि वो मंदिर जाएं दर्शन करने के लिए और वहां पर भगवा दुपट्टा, वो पट्टा जो अपने गले में लगाते हैं वो लगा लें?
हम्म, बिल्कुल, हम्म। And the craze is too much for Madhavi Latha. जिस तरीके से
this is a different
अब वो देखिए अपनी इंडिविजुअल
प्रचार हो रहा है, एक एक है,
colour, this is a डिफरेंट कलर या
It's it's a different
मैं बता रही हूँ, एक अपील है सर, मैं एक ग्राउंड अपील की मैं बात कर रही हूँ, वहां पर वो ग्राउंड अपील बहुत जबरदस्त है।
जी।
लोगों को ऐसा लग रहा है कि बहुत कुछ अलग हो गया है, जैसे Madhavi Latha के आने से अचानक से कुछ अलग हो गया है, बहुत सारे ऐसे बोगस वोटर्स और इन सब की बात जो वो कर रही हैं, कहीं ना कहीं एक पिंच तो कर रहे हैं लोगों को।
देखिए, वो चुनावी चुनाव आयोग की वजह से जो वोटर्स का जो खेल जो था वहाँ चल रहा, उसको चुनाव आयोग ने बहुत अच्छे तरीके से निरस्त किया।
कितना, हाँ। हम्म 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 हम्म
तकरीबन पाँच साढ़े चार लाख वोट्स ऐसे निकाले जो वोटर्स वहाँ रहते नहीं थे।
हम्म
छियालीस हज़ार के आसपास फर्जी मतदाता का नाम शामिल था, उसे बाहर निकाला गया।
हम्म हम्म
और उसके साथ साथ तकरीबन चौवन हज़ार ऐसे लोग थे जो इस दुनिया में है नहीं, उनका लिस्ट में नाम था।
हम्म हम्म हम्म
तो ये चुनाव आयोग की प्रक्रिया है, कार्रवाई है, बिल्कुल सही है। लेकिन ज़रा सोचिए, जो चुनाव प्रचार का अंदाज है, नहले पर दहला, ये करने वाला Owaisi साहब के सामने बहुत कम था।
हम्म हम्म
एब्सोल्युटली, वो खुद ही नहले पे दहला थे हमेशा से।
भाई वो आप एक चलिए, वो चार चलते थे।
हम्म हम्म
हाँ हाँ।
और आप चाहें ना चाहें, आप उनसे जब भी मिलेंगे आप उनकी इज्जत ही करेंगे, क्योंकि जो जानकारी संविधान की,
हम्म बिल्कुल बिल्कुल,
हम पार्लियामेंट से निकलते सर,
पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की,
हम्म
पार्लियामेंट में कोई बयान हुआ, हम कई बार डिकोड करने में अगर एक मिनट लगा रहे हैं तो वो हमारे कान के पीछे से आके एक लाइन दे जाते थे, हमें लगता था कि
तो Owaisi साहब हाँ हाँ।
बिल्कुल।
डिकोड। तो he is a brilliant person. But बात यह है, मैं चाहूंगी कि जो हमारे दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं,
हम्म हाँ, कमिंग बैक, क्योंकि हैदराबाद तो खैर हम अगले फेज के लिए भी रख सकते हैं, बट फॉर एन एग्जांपल, हाँ।
हाँ, कि अभी जो दस बड़े, जैसे आज जो ग्यारह बारह राज्यों में जहां
हम्म
जी।
चुनाव हुआ है, इसके साथ साथ दस बड़े मुद्दे, जैसे हमने आरक्षण पे बात की, राइट फ्रॉम राष्ट्रवाद, राइट फ्रॉम जितने भी मुद्दे हैं, let's discuss one by one कि उसका एक्चुअल इंपैक्ट फेयरली किस पे कितना पड़ रहा है।
हम्म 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 नहीं, लेकिन लेकिन मुद्दों लेकिन मुद्दों के साथ साथ अजय सर, क्योंकि यूपी के लिए हमने पिछली बार भी डिस्कशन किया था और इस बार यूपी में राम मंदिर निर्माण का इम्पैक्ट, क्योंकि फैजाबाद की मैं बात कर रही हूँ स्पेसिफिकली, वो आपको लगता है कि उसका एक लिटमस टेस्ट अब तक हो चुका है? क्योंकि
अनफॉर्चुनेटली हम शायद इस इस राम मंदिर के मुद्दे पर कोई भी टिप्पणी इसलिए अभी नहीं कर पाएंगे क्योंकि राम मंदिर का मसला कोई चुनावी मुद्दा अब नहीं है।
हम्म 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 नहीं, कैसे नहीं है,
जो
बट योगी जी ने आज साढ़े ग्यारह बजे आके रिमाइंड करा दिया कि
क्योंकि योगी, हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली
नहीं, देखिए,
सपा वो है जिन्होंने राम भक्तों को गोली चलाई है।
वही मैं कह रही हूँ, हाँ।
वो इमोशन का मसला है।
नहीं नहीं सर, लेकिन
देखिए देखिए इस इस चीज
Sir, I would also talk about timing sir.
नहीं, बट उसकी शुरुआत किसने की?
टाइमिंग तो timing is politics,
नहीं बट सर उसकी शुरुआत किसने की? उसकी शुरुआत रामगोपाल यादव ने की।
timing is politics,
रामगोपाल यादव क्या कहते हैं, मंदिर बेकार है, ऐसे थोड़ी बनना चाहिए था, ठीक तरीके से नहीं बना है और समथिंग समथिंग, उन्होंने बहुत कुछ कहा,
जाहिर तौर पर
agreed.
तो उन्होंने उसको कहीं ना कहीं वापस से जीवंत किया ना।
जैसे मान लीजिए कि अगर हम देखते हैं कि चुनाव के ठीक पहले
हाँ।
प्राण प्रतिष्ठा होती तो हम कहते
we would have taken it otherwise, yes.
हम्म
कि भाई ये चुनाव के लिए ही किया जा रहा है।
हम्म
प्राण प्रतिष्ठा जनवरी में हो चुकी, उसके तकरीबन चार महीने बाद, तीन महीने बाद चुनाव हो रहे हैं।
हम्म हम्म
तो जाहिर सी बात है ये एक राम मंदिर आस्था का विषय है, राम मंदिर जनमानस से जुड़ा विषय है।
हम्म
उस पर आप चाहे राजनीति जितनी भी करें, जिसने जो किया उसको वो मिलेगा।
हम्म
इस पर ये श्रेय आप किसी से नहीं ले सकते।
हम्म।
इसमें कोई शक नहीं है कि फैसला सुप्रीम कोर्ट का है, जिसे सरकार ने अमल नहीं किया, संस्थाओं ने अमल किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी, संघ परिवार, तमाम संस्था, प्रधानमंत्री की खुद की मौजूदगी, व्यक्तिगत तौर पर प्रधानमंत्री रहते हुए, इसका मैसेजिंग अलग है और इसका काउंटर आज इंडी अलायंस के पास नहीं।
हम्म। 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 नहीं, लेकिन फिर भी कई मुद्दे अदिति वापस रिवाइव हो रहे हैं, जैसे कि राम मंदिर की मैंने बात की, योगी आदित्यनाथ का स्टेटमेंट, धारा 370 फिर से उसका जिक्र आज किया गया कि अगर इनकी सरकार आ गई तो ये 370 का फैसला पलट देंगे, मतलब फिर से ये ले आएंगे, फिर से घाटी में अशांति रहेगी, फिर से आतंकवाद बढ़ेगा। 370 को वापस रिवाइव किया गया, जबकि 370 एक पुराना मुद्दा बीजेपी के मैनिफेस्टो का रहा और अब उसको समय भी हो चुका है, लेकिन फिर आज उसको रिवाइव किया गया। ये अगले चौथे फेज की तैयारी हो रही है क्या?
जाहिर तौर पर अब ये अभी यही डिस्कशन होगा, आप और मैं, अब हम लोग अगले हफ्ते इन्हीं मुद्दों पे बात करेंगे।
हाँ हाँ।
और यही है कि जहन में जो लोग अखबार टीवी ज़्यादा देखते हैं, रेडियो, इन पे यही मुद्दे होंगे और इसी के हिसाब से वोटिंग पैटर्न भी इम्पैक्ट होता है।
हम्म हम्म हम्म
अच्छा, दरअसल क्या है, एक तो वोटर है जो डेढ़ साल पहले सोच के बैठ जाता है, तो कंफर्म्ड होता है कि मुझे इनको देना है इनको, लेकिन एक जो फ्लोटिंग वोटर होता है वो बड़ा इंटरेस्टिंग होता है।
बिल्कुल।
वो वोटिंग करने से पहले अखबार पढ़ के भी, या कम से कम उसको चौबीस घंटे में आप उसके ब्रेन को चेंज कर सकते हैं।
हाँ। हाँ।
तो ये जो सारे बयान होते हैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के, ये उन फ्लोटिंग वोटर्स के लिए होते हैं।
हाँ। क्योंकि ये मोदी जी का बयान है, ये प्रधानमंत्री का बयान है, और प्रधानमंत्री फिर ये भी कह देते हैं कि विपक्ष जमीनों को, द्वीपों को दूसरे
तो
धारा तीन, देखिए धारा 370 का, पूर्णिमा, धारा 370 का जिक्र अब इसलिए भी आएगा क्योंकि अब कश्मीर की सीटों पर मतदान होना है।
देशों को दे देगा, कच्चा कच्चा दीप को। हाँ हाँ। हम्म।
तो जब आप कश्मीर की सीटों पर मतदान की बात करेंगे तो 370 की बात नहीं करेंगे तो क्या करेंगे?
कैसे? बिल्कुल।
सबसे बड़ा फैसला जम्मू कश्मीर को लेकर यही है कि 370 को निष्क्रिय किया गया, जम्मू कश्मीर को राज्य से एक यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर कर दिया गया, लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बनाया गया जहां पर राज्य की मांग बहुत ज़्यादा प्रखर है और वहां पर भारतीय जनता पार्टी को इसका विरोध भी झेलना पड़ रहा है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो जाहिर सी बात है 370 का मसला तो आएगा ही, और ये
हम्म।
वो बात अलग है कि सर घाटी में बीजेपी इसी नहीं होता है,
किसी भी उम्मीद, और ये बहुत स्ट्रेटेजिक है,
हम्म।
स्ट्रेटेजिक है, इसमें वो डर नहीं है। ये स्ट्रेटेजिक है कि अगर पीडीपी जीतती भी है तो वो कांग्रेस के साथ नहीं जाएगी, हो सकता है वो बीजेपी को सपोर्ट कर दे।
बहुत ही स्ट्रेटेजिक है।
मल्टीपल स्ट्रेटेजी I believe, और if I am wrong you can correct.
rather इसकी अगर इसको एक,
आप कह रही हैं BJP plus PD PDP plus BJP.
हाँ, पहले भी हो चुका है। देखिए, जब चुनाव आप जीत, हाँ, जब चुनाव जीत जाते हैं एनसीपी के साथ पीडीपी, मुझे नहीं लगता कि अब एनसी के साथ पीडीपी अब अगर जीतेगी तो वो जाती है नहीं जाती, इस पे I think यही स्ट्रेटेजी है।
नहीं, पहले तो हो गया तो हो गया, मैं ये कह रही हूँ इसको। <laughs> हाँ, एनसी के साथ, एनसी के साथ, हाँ। हाँ।
चूंकि ये लोकसभा का चुनाव है
If I am wrong आप
हम्म।
इसलिए पीडीपी और एनसी का एक दूसरे के साथ तालमेल बिठाना या बीजेपी, पीडीपी और एनसी के बीच में तालमेल होने की गुंजाइश नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन इसका मैसेजिंग एक लार्जर मैसेजिंग है। देखिए, आज तक जम्मू कश्मीर में जब भी लोकसभा के चुनाव हुए, हमेशा यही दावा किया गया कि भारत सरकार ने फौज की मदद से और तमाम सुरक्षा बलों की मदद से चुनाव को प्रभावित किया, और जो मतदान प्रतिशत है वो भी इसलिए बढ़ता है क्योंकि फौज जबरन लोगों को बाहर निकालती है और मतदान कराती है, और इसमें हमेशा सत्तारूढ़ केंद्र की पार्टी वहां पर चुनाव लड़ रही होती थी, ये आरोप चिपकता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज भारतीय जनता पार्टी केंद्र में सत्तारूढ़ पार्टी है, हम अपना उम्मीदवार ही नहीं उतार रहे तो हमारा कोई वेस्टेड इंटरेस्ट ही नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप जरा इसको ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखिए, मेरा कोई वेस्टेड इंटरेस्ट ही नहीं है, मेरा कोई उम्मीदवार ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
लोग मतदान के लिए बाहर निकलेंगे और मतदान किसको देंगे? दो स्थानीय दल और कांग्रेस और वामपंथी दल।
हम्म।
वहां पर सीपीआईएम की भी अच्छी पकड़ है,
सीपीएम की
हम्म। हम्म।
तारिगामी साहब वहां पर एक अच्छे प्रतिष्ठित नेता हैं।
हम्म।
अब तीन सीट हैं, तीन सीट में से जिस तरह से सीटों का बंदरबाट हुआ और एनसी और पीडीपी के बीच में सिर्फ फुटव्वल है, स्पष्ट है कि दोनों रीजनल पार्टी आपस में ही सिर्फ फुटव्वल करती नजर आएंगी।
हम्म। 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 हम्म।
और आगे चलकर कांग्रेस और एनसी के बीच में भी कितने दिन तक सहयोग रहेगा ये भी तय नहीं है।
हम्म। हाँ।
तो ऐसे में क्यों जबरदस्ती अपने उम्मीदवार को उतारो, उसके बाद ये तोहमत लो कि तुमने खुद
सरकार ने,
हम्म। हम्म।
सरकार ने यहाँ पर चीज़ों को व्यवस्थित किया ताकि भारतीय जनता पार्टी को जीत मिल जाए।
हम्म।
भाई यही काम हम राज्य के चुनाव में कर लेंगे।
हम्म।
हाँ, दैट्स ऑल्सो वो दूरगामी दृष्टि
आप हम्म।
आप अगर लॉन्ग विजन लेके चल रहे हैं, जो कि गृह मंत्री जी के बयान से बड़ा स्पष्ट था, उन्होंने कहा कि ये चुनाव ये पॉलिटिक्स का मसला नहीं है,
से इसको लॉन्ग विजन लेंगे।
हम्म।
ये देश का मसला है।
हम्म।
जब आप इस तरह के बयान देते हैं तो आपकी मंशा स्पष्ट हो जाती है कि आप इंटरनेशनल मैसेजिंग और नेशनल मैसेजिंग दोनों कर रहे हैं।
हम्म। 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 और।